अगर pen drive या memory card corrupt हो जाए तो उसको बिना format किये भी ठीक किया जा सकता है अपने computer के अंदर अपनी corrupted pen drive या फिर memory card को connect करें connect करते ही आपको इस तरह का एक message मिलेगा जिसके अंदर आपको format disk का option मिलेगा तो आपको simply इस पे cross कर देना है इसके बाद this PC पे क्लिक करके आपको अपनी corrupted drive उसका letter चेक कर लेना है तो मेरी इस drive का letter है F इसके बाद आपको search box में type करना है cmd और यह command prompt को right click करके run as administrator कर दीजिए इसके बाद आपको यहाँ पे command type करना है chk dsk उसके बाद space देना है F यहाँ पे आपकी drive का letter है इसके बाद space देके आपको forward slash आलना है उसके बाद यहाँ पे F command देनी है तो F command का मतलब है कोई भी error जो आपकी drive में उसको यह fix कर देगी इसके बाद जैसे आप enterprise करेंगे तो आपको यह वाले errors देखने को मिलेंगे और end में आपको यहाँ एक result मिलेगा window has made correction to the file system इसके बाद आपनी drive को open करके उसका सारा content यहाँ पे देख पाएंगे